Hi everyone, welcome to Apna College. और आज हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो है Binary Tree Traversals। अब ट्रेवर्सल कहने का मतलब ये है कि हम अपनी ट्री पर कैसे ट्रैवल करेंगे, हम अपनी ट्री के सारे नोड्स तक कैसे जाएंगे और उन नोड्स की वैल्यूज़ को कैसे लिखेंगे। तो ट्री डेटा स्ट्रक्चर में हमारे पास तीन तरीके होते हैं अपने ट्री की वैल्यूज़ को लिखने के, और इन सारे ट्रेवर्सल्स के कुछ ना कुछ अपने यूजेस होते हैं जो हम आगे जाके देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं सबसे पहले ट्रेवर्सल से, which is pre order traversal. तो प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल हमें कहता है कि आप जिस रूट पर हैं पहले उसकी वैल्यू लिख लीजिए, और आपने जब उसकी वैल्यू लिख ली है तो उसके लेफ्ट सब ट्री पर जाइए। लेफ्ट सब ट्री मतलब लेफ्ट नोड और लेफ्ट नोड से निकलने वाले बाकी सारे नोड्स। तो रूट के लेफ्ट सब ट्री को आप पूरा ट्रैवल कर लीजिए और उसके बाद जब आप वापस रूट पे आएँ तो रूट के पूरे राइट सब ट्री को ट्रैवल कर लीजिए। अब प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल को समझते हैं एक एग्जाम्पल की हेल्प से। तो ये हमारे पास गिवन है एक बाइनरी ट्री जिसमें हमारी रूट नोड है वन और नीचे हम लिखते जा रहे हैं अपना प्री ऑर्डर सीक्वेंस। तो सबसे पहले हम रूट नोड पर हैं वन, वन मेरी रूट है, मैंने वन को अपने प्री ऑर्डर में ऐड कर दिया। अब हमें जाना है वन से वन के लेफ्ट सब ट्री पर, तो हम जाएंगे वन से टू पर और टू हो गया हमारा करंट रूट। अब प्री ऑर्डर कहता है पहले आप रूट पे आए हैं तो रूट की वैल्यू लिख लीजिए। तो प्री ऑर्डर सीक्वेंस में हमने टू की वैल्यू ऐड कर दी है। अब टू के बाद हमें टू के लेफ्ट सब ट्री पर जाना है, तो टू से हम जाएंगे फोर पर और फोर अब हमारा करंट रूट बन गया। तो हमने सबसे पहले अपने रूट फोर की वैल्यू लिख ली। अब हमें फोर से जाना है फोर के लेफ्ट सब ट्री पर जो कि एग्जिस्ट नहीं करता है नहीं, और अब हम फोर से फिर जा नहीं पाएंगे कहीं पे, तो अब हम जाएंगे फोर से फोर के राइट सब ट्री पर, वो भी एग्जिस्ट नहीं करता, तो अब हम वापस जाएंगे फोर से टू पर। अब टू पर हम वापस आ गए, टू को हमने ऑलरेडी विजिट कर लिया था, टू के लेफ्ट सब ट्री को भी हमने विजिट कर लिया, तो अब हम जाएंगे टू के राइट सब ट्री की तरफ which is five. Five बन गया है अब हमारा करंट रूट और फाइव को हमने ऐड कर दिया है अपने प्री ऑर्डर सीक्वेंस में। अब फाइव से हमें जाना है फाइव के लेफ्ट सब ट्री की तरफ जो कि एग्जिस्ट नहीं करता, फिर फाइव से राइट सब ट्री की तरफ जो कि एग्जिस्ट नहीं करता, तो हम वापस आ जाएंगे टू पर। टू को हमने ऑलरेडी विजिट कर लिया था, अब टू के लेफ्ट और राइट सब ट्रीज को भी विजिट कर लिया, तो हम टू से वापस आएंगे वन पर। हमने वन को विजिट कर लिया था, हमने वन के लेफ्ट सब ट्री को पूरा ट्रैवल कर लिया है, तो अब हम जाएंगे वन के राइट सब ट्री की तरफ। तो वन से हम जाएंगे वन के राइट चाइल्ड की तरफ which is three.
थ्री बन गया है अब हमारा करंट रूट, जिसको हम अपने प्री ऑर्डर सीक्वेंस में ऐड कर लेंगे। तो थ्री को हमने सीक्वेंस में ऐड कर लिया। अब हम जाएंगे थ्री से थ्री के लेफ्ट सब ट्री की तरफ विच इज़ सिक्स। अब हमारा करंट रूट बन गया है सिक्स। सिक्स को हमने प्री ऑर्डर सीक्वेंस में ऐड कर लिया है। सिक्स के लेफ्ट चाइल्ड की तरफ अब हमें जाना है, पर वो एग्जिस्ट नहीं करता। सिक्स का राइट चाइल्ड भी एग्जिस्ट नहीं करता, तो अब हम वापस सिक्स से थ्री पर जाएंगे। थ्री और थ्री के लेफ्ट सब ट्री को हमने पूरा ट्रैवल कर लिया है। अब थ्री से हमें जाना है थ्री के राइट सब ट्री की तरफ। अब थ्री के राइट सब ट्री पर हम गए, हम सेवन पर आए, सेवन हमारा करंट रूट बन गया। सेवन को हमने अपने प्री ऑर्डर सीक्वेंस में ऐड कर लिया। अब सेवन का लेफ्ट सब ट्री एग्जिस्ट नहीं करता, राइट सब ट्री एग्जिस्ट नहीं करता, तो सेवन से हम वापस गए थ्री पर। थ्री को हमने ऑलरेडी विजिट कर लिया है, थ्री के दोनों चिल्ड्रन को भी विजिट कर लिया है। अब थ्री से हम वापस जाएंगे वन की तरफ और हमारा प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल यहाँ पर ख़त्म हो गया, क्योंकि हमने इस पूरे ट्री को विजिट कर लिया है और इसके सारे नोट्स को हमने लिख लिया है। तो ये था हमारे इस ट्री का पूरा प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल, जिसमें हमारे पास जो सीक्वेंस निकल के आया नोट्स का वो है one two four five three six और सेवन। अब प्री ऑर्डर की तरह एक और ट्रेवर्सल फॉर्म होता है जिसको हम कहते हैं Inorder ट्रेवर्सल। तो Inorder ट्रेवर्सल का रूल कहता है कि सबसे पहले आप जिस रूट पर हैं उस रूट की वैल्यू पहले मत लिखिए, रूट के पूरे लेफ्ट सब ट्री को ट्रैवल करिए, फिर रूट की वैल्यू लिखिए और फिर रूट के पूरे राइट सब ट्री को ट्रैवल करिए। तो अब इस रूल की हेल्प से एक एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं और समझते हैं हाउ डज इट वर्क. तो सबसे पहले हमारे पास जो सेम गिवन ट्री है जिसकी रूट है वन और उसके अपने कुछ नोड्स हैं जो ब्रांच आउट हो रहे हैं वहाँ से, तो हम शुरू करते हैं वन से। Inorder ट्रेवर्सल में हम वन पर हैं तो वन को हमें लिखना नहीं है जब तक उसके लेफ्ट सब ट्री को हम ट्रैवल ना कर लें। तो वन से जाएंगे उसके लेफ्ट सब ट्री की तरफ विच इज़ टू. टू को भी हमने रूट बना लिया है और टू को भी हम तब तक नहीं लिखेंगे जब तक टू के लेफ्ट सब ट्री को हम ट्रैवल ना कर लें। तो टू से जाएंगे उसके लेफ्ट चाइल्ड फोर की तरफ। अब फोर का कोई लेफ्ट सब ट्री नहीं है तो हम फोर को विजिट कर देंगे और फोर को अपने Inorder सीक्वेंस में ऐड कर लेंगे। अब फोर से हमें जाना चाहिए उसके राइट सब ट्री की तरफ, पर राइट सब ट्री एग्जिस्ट नहीं करता, तो फोर से हम वापस जाएंगे टू की तरफ। अब टू के हमने लेफ्ट सब ट्री को विजिट कर लिया है तो अब आई टू की बारी, हम टू को भी अपने Inorder सीक्वेंस में ऐड कर लेंगे। अब टू से हम जाएंगे उसके राइट सब ट्री की तरफ विच इज़ फाइव. फाइव बन गया है हमारा करंट रूट। फाइव के लेफ्ट सब ट्री की तरफ अगर हम जाना चाहें तो हम जा नहीं सकते क्योंकि फाइव का लेफ्ट सब ट्री एग्जिस्ट नहीं करता, तो हम वापस फाइव की वैल्यू अपने Inorder सीक्वेंस में ऐड कर देंगे। अब फाइव से जाना चाहिए राइट सब ट्री की तरफ पर वो एग्जिस्ट नहीं करता, तो फाइव से हम वापस जाएंगे टू की तरफ।
टू से हम वापस जाएंगे वन की तरफ। अब जब हम वन पे आए तो हमने रियलाइज़ किया कि वन के पूरे लेफ्ट सब ट्री को हमने ट्रैवल कर लिया है। तो अब आई बारी वन की, जो कि रूट है, तो वन को हमने ऐड कर दिया अपने Inorder सीक्वेंस में। अब हम वन के पूरे राइट सब ट्री को ट्रैवल करेंगे, तो वन से हम जाएंगे थ्री की तरफ। अब थ्री बन गया है हमारा करंट रूट। अब थ्री को हम तब तक नहीं ऐड कर सकते जब तक हम थ्री के पूरे लेफ्ट सब ट्री को ट्रैवल ना कर लें। अब थ्री से जाएंगे उसके लेफ्ट सब ट्री की तरफ, मतलब सिक्स की तरफ। अब सिक्स का कोई लेफ्ट सब ट्री एग्जिस्ट नहीं करता, तो सिक्स को हमने ऐड कर दिया अपने Inorder सीक्वेंस में। अब सिक्स से जाना है उसके राइट सब ट्री की तरफ, बट सिक्स का राइट सब ट्री भी एग्जिस्ट नहीं करता, तो हम वापस सिक्स से जाएंगे थ्री की तरफ। अब थ्री पे आके हमने रियलाइज़ किया कि थ्री के पूरे लेफ्ट सब ट्री को हमने ट्रैवल कर लिया है, तो हमने थ्री को भी अपने Inorder सीक्वेंस में ऐड कर दिया। अब थ्री से हम जाएंगे थ्री के राइट सब ट्री की तरफ, which is seven. अब सेवन से हमें जाना चाहिए लेफ्ट सब ट्री की तरफ, पर वो एग्जिस्ट नहीं करता, तो हम सेवन को अपने Inorder सीक्वेंस में ऐड कर देंगे। अब सेवन से जाना चाहिए राइट की तरफ, बट वो राइट सब ट्री भी एग्जिस्ट नहीं करता सेवन के लिए, तो हम सेवन से वापस जाएंगे थ्री की तरफ। अब थ्री को और सिक्स को और सेवन को हमने पूरा ट्रैवल कर लिया है, पूरी इस सब ट्री को ट्रैवल कर लिया है, तो थ्री से अब हम वापस जाएंगे वन की तरफ। और इस तरह Inorder फैशन में हमने पूरे ट्री को ट्रैवल कर लिया है। और हमारे पास जो Inorder सीक्वेंस निकल के आएगा वो होगा four two five one six three seven. अब बात करते हैं अपने फाइनल और थर्ड ट्रेवर्सल की, which is post order traversal. अब पोस्ट ऑर्डर ट्रेवर्सल का रूल ये कहता है कि अगर आप किसी रूट पर हैं तो पहले उस रूट के पूरे लेफ्ट सब ट्री को ट्रैवल कर लीजिए, फिर उस रूट के पूरे राइट सब ट्री को ट्रैवल कर लीजिए और फाइनली उस रूट की वैल्यू लिखिए। तो अब इस पूरे ट्रेवर्सल को समझते हैं एक एग्जाम्पल की फॉर्म में। तो हमारे पास ये सेम ट्री गिवन है जिसमें हमारी रूट नोड है वन और अभी हम करंटली हैं वन पे और हमारा पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस खाली है। तो हम वन को ट्रैवल करने से पहले हमें उसके लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री को ट्रैवल करना पड़ेगा। तो वन से हम जाएंगे उसके लेफ्ट सब ट्री की तरफ, which is to. अब टू बन गया है हमारा रूट। अब टू को भी ट्रैवल करने से पहले हमें उसके लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री की वैल्यूज़ को ट्रैवल करना पड़ेगा। अब टू से हम जाएंगे उसके लेफ्ट सब ट्री की तरफ, which is four. अब फोर का कोई लेफ्ट सब ट्री नहीं है, तो फोर की वैल्यू को हमने ऐड कर लिया अपने पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में। अब फोर से हमें जाना है उसके लेफ्ट सब ट्री की तरफ जो कि एग्जिस्ट नहीं करता, फिर जाना है उसके राइट सब ट्री की तरफ और वो भी एग्जिस्ट नहीं करता, तो हम फोर की वैल्यू को लिख लेंगे अपने पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में। और अब फोर से वापस जाएंगे टू की तरफ।
अब टू के लेफ्ट सब ट्री को हमने ट्रैवल कर लिया है, अब टू के राइट सब ट्री को हम पहले ट्रैवल करेंगे। तो टू से जाएंगे उसके राइट सब ट्री की तरफ विच इज़ फाइव। फाइव का लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री एग्जिस्ट नहीं करता, तो हमने फाइव की वैल्यू को ऐड कर लिया अपने पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में। अब फाइव से हम वापस जाएंगे टू की तरफ और टू के हमने left sub tree right sub tree को ट्रैवल कर लिया है और अब हम टू की वैल्यू को भी ट्रैवल कर लेंगे, मतलब पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में टू की वैल्यू को ऐड कर लेंगे। तो टू की पूरी सब ट्री को ट्रैवल करने के बाद अब हम वापस जाएंगे टू के पेरेंट की तरफ विच इज़ वन. हम वन पर आ गए, वन के हमने पूरे लेफ्ट सब ट्री को ट्रैवल कर लिया है पर वन का राइट सब ट्री अभी बाकी है। तो वन से हम जाएंगे राइट सब ट्री की तरफ विच इज़ थ्री. थ्री बन गया है हमारा करंट रूट। अब थ्री को ट्रैवल करने से पहले हमें ट्रैवल करना पड़ेगा थ्री के लेफ्ट और राइट सब ट्री को। तो थ्री से जाएंगे थ्री के लेफ्ट सब ट्री की तरफ विच इज़ सिक्स. सिक्स का ना लेफ्ट सब ट्री है ना राइट सब ट्री है, तो सिक्स को हम अपने पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में ऐड कर देंगे। अब सिक्स से हम वापस जाएंगे थ्री की तरफ, थ्री से हम जाएंगे उसके राइट सब ट्री पर विच इज़ सेवन. सेवन को हमने ऐड कर दिया अपने पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में क्योंकि उसका लेफ्ट और राइट सब ट्री एग्जिस्ट नहीं करता। अब सेवन से हम वापस जाएंगे थ्री की तरफ। अब थ्री के लिए हमने उसके लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री को अपने पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में ऐड कर दिया था, तो अब हम थ्री की वैल्यू को भी पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में ऐड कर देंगे। अब थ्री के बाद हम जाएंगे वापस वन पर। तो इस तरह वन के हमने लेफ्ट सब ट्री को भी ट्रैवल कर लिया था, अब वन के राइट सब ट्री को भी ट्रैवल कर लिया है। तो अब हम फाइनली वन की वैल्यू को भी पोस्ट ऑर्डर सीक्वेंस में ऐड कर देंगे। और इन सबसे फाइनली जो हमारा सीक्वेंस निकल के आएगा पोस्ट ऑर्डर का वो होगा four five two six seven three one. तो इस तरह हमने अपने तीनों traversals Preorder, Inorder और पोस्ट ऑर्डर समझ लिए हैं। तो ट्रेवर्सल्स को समझने की कोशिश करते हैं कोड से। तो हमारे पास ये ऑलरेडी बिल्ट स्ट्रक्चर है नोड का और यहाँ पे हमने एक ट्री बना लिया है which is the same tree जो हमने अभी देखा। तो इसके लिए हम प्री ऑर्डर का एक फंक्शन लिखते हैं जो होगा वॉइड टाइप का और इसमें हम प्री ऑर्डर प्रिंट करेंगे। इसमें हमारे पास आएगी एक स्ट्रक्चर नोड पॉइंटर रूट आएगी हमारे पास। और अब प्री ऑर्डर कहता है कि सबसे पहले हमें रूट को प्रिंट करना है, तो सी आउट करके हम प्रिंट कर देंगे रूट के डेटा को। उसके बाद हम प्री ऑर्डर कॉल कर देंगे अपने रूट के लेफ्ट सब ट्री के लिए। तो प्री ऑर्डर में पास करेंगे हम रूट का लेफ्ट और प्री ऑर्डर में लेफ्ट के बाद हम पास करेंगे रूट का राइट। और यहाँ पर हमारी बेस कंडीशन ये होगी कि अगर एट एनी पॉइंट मेरा रूट हो जाता है नल, तो उस केस में मुझे कुछ प्रिंट नहीं करना, मुझे सिर्फ रिटर्न करना है। तो अब इसे टेस्ट कर लेते हैं। हम मेन फंक्शन से कॉल करते हैं अपना प्री ऑर्डर फंक्शन और उसमें पास करते हैं हमारी रूट और इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो हमारे पास आउटपुट आया है 1 2 4 5 3 6 7, जो कि करेक्ट प्री ऑर्डर है हमारे बाइनरी ट्री का। अब हम इसी तरह अपने Inorder के लिए फंक्शन लिखते हैं जिसमें सिमिलरली हमारे पास आएगा एक नोड पॉइंटर रूट के लिए, रूट आई हमारे पास, और Inorder कहता है कि सबसे पहले आप अपने लेफ्ट सब ट्री को ट्रैवल कर लीजिए। तो अब सिमिलरली हम Inorder ट्रेवर्सल के लिए फंक्शन लिखते हैं। तो फंक्शन वॉइड टाइप का है जिसमें हम पास करेंगे अपना नोड पॉइंटर फॉर रूट। अब Inorder कहता है कि सबसे पहले आप अपनी नोड के लेफ्ट सब ट्री को ट्रेवर्स करिए। सो, सबसे पहले कॉल करते हैं Inorder अपनी रूट के लेफ्ट सब ट्री के लिए। उसके बाद हम प्रिंट करेंगे अपनी रूट की वैल्यू को या इसके डेटा को। और जब हमने अपने डेटा को प्रिंट कर लिया तो हमें Inorder कॉल करना है अपने रूट के राइट सब ट्री के लिए। और इस फंक्शन में भी बेस कंडीशन यही होगी कि अगर किसी पॉइंट पर हमारा रूट हो जाता है नल तो हमें कुछ प्रिंट नहीं करना, हमें सिर्फ रिटर्न करना है। तो अब Inorder फंक्शन को टेस्ट करते हैं मेन से कॉल करके, इसमें पास करेंगे हमारी रूट। तो हमारे पास जो आउटपुट आया है वो है 4 2 5 1 6 3 7, जो कि करेक्ट Inorder आउटपुट है हमारे बाइनरी ट्री का। अब Inorder के बाद एनालाइज करते हैं कि हमारा पोस्ट ऑर्डर हम कैसे लिखेंगे। तो पोस्ट ऑर्डर के लिए भी ऐसे ही हम फंक्शन बनाएंगे जिसमें आएगा हमारा रूट पॉइंटर। अब पोस्ट ऑर्डर कहता है कि पहले अपने लेफ्ट सब ट्री के लिए कॉल लगाइए, मतलब लेफ्ट सब ट्री को ट्रैवल कर लीजिए, फिर राइट सब ट्री को ट्रैवल कर लीजिए और फिर अपनी वैल्यू प्रिंट करिए। तो पोस्ट ऑर्डर में हम सबसे पहले कॉल करेंगे रूट के लेफ्ट सब ट्री के लिए, फिर कॉल करेंगे रूट के राइट सब ट्री के लिए और फाइनली हम सी आउट कर देंगे रूट का डेटा।
और पोस्ट ऑर्डर में भी बेस कंडीशन यही होगी कि अगर हमारा रूट किसी भी पॉइंट पर नल हो जाता है तो हमें कुछ प्रिंट नहीं करना, हमें डायरेक्टली रिटर्न करना है। अब पोस्ट ऑर्डर को भी टेस्ट करते हैं अपने मेन फंक्शन में कॉल लगा के। हम पास करेंगे अपना रूट, तो हमारा पोस्ट ऑर्डर इस बाइनरी ट्री का निकल कर आया है 4 5 2 6 7 3 और 1, which is the correct post order for this binary tree. तो इस तरह हमने तीनों पोस्ट ऑर्डर, प्री ऑर्डर और Inorder के लिए फंक्शंस लिख लिए हैं और उनको इम्प्लीमेंट करके देख लिया है कि हम कोड को कैसे लिखेंगे।
So this was it for today. I hope आपको सब समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep practicing.